हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं ब्रजेंद्र और एक बार फिर से मैं आपके लिए जीएस का सुपर फास्ट रिवीजन लेके आया हूं, जिसमें मैं आपको क्वेश्चन नंबर 53 से 100 इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा जो हिस्ट्री से रिलेटेड हैं और मुगल कालीन भारत के महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं। दोस्तों ये परीक्षा के लिए बेहद ज़रूरी है, इनको आप सिर्फ आपको देखना है और आपको ये आसानी से याद होते जाएंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लिखा गया है, अकबर ने शीरी कलम की उपाधि किसे दी थी? शीरी कलम की उपाधि अकबर ने किसको दी? अब्दुल समद को दी। ये भी काफ़ी बार पूछा गया है। अकबर कौन सा वाद्य यंत्र बजाता था? जी हाँ, अकबर एक वाद्य यंत्र बजाता था, उसका नाम पूछा गया है, वो है नक्कारा, या उसे नगाड़ा भी कहते हैं, नक्कारा या नगाड़ा कहते हैं। अकबर ने जजिया कर को कब समाप्त कर दिया? दोस्तों आपको पता होगा कि ये जजिया कर जो है ये एक तरह का धार्मिक कर है जो हिंदुओं पे लगाया जाता था और जजिया कर ब्राह्मणों पे नहीं लगाया जाता था, महिलाओं पे नहीं लगाया जाता था, और लेकिन जो है अन्य सभी लोगों पे लगाया जाता था और ये धार्मिक कर था। इसको अकबर ने समाप्त कर दिया था। कब समाप्त किया था? 1564 ईस्वी में समाप्त किया था। और पुनः किसने लागू किया था आगे अभी आपको पता चलेगा। पुनः लागू करने के लिए औरंगजेब का नाम अभी आगे आएगा, इसने पुनः लागू किया था, जो आगे आपको इसी वीडियो में मिलने वाला है। दीन इलाही धर्म की स्थापना कब की गई? दोस्तों अकबर ने एक नए धर्म की स्थापना की थी जिसे दीन ए इलाही कहा गया है और ये 1582 ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी। अगला है, अकबर ने दास प्रथा का अंत कब किया? दोस्तों अकबर महान यूं ही नहीं कहा जाता है, इसने बहुत महान कार्य भी किए हैं जिसमें से दास प्रथा का अंत भी एक है। 1562 ईस्वी में अकबर ने दास प्रथा का अंत किया था। अकबर ने इलाही सम्मत की शुरुआत कब की? इलाही सम्मत की शुरुआत भी अकबर ने की है। ये कब की है? 1583 में। याद रखिएगा, इलाही सम्मत की शुरुआत, इलाही दीन इलाही धर्म की शुरुआत और कह सकते हैं इलाही सम्मत की शुरुआत, दोनों चीज़ों को अकबर ने शुरू किया था। इलाही सम्मत 1583 में शुरू किया गया। जहांगीर का मूल नाम क्या था? दोस्तों जहांगीर की बात आती है, जहांगीर का मूल नाम क्या था? सलीम था। किस शासक ने अपने साम्राज्य में न्याय की जंजीर लगवाई थी? दोस्तों आपको पता होगा न्याय की जंजीर लगवाने के लिए जहांगीर का नाम फेमस है। जहांगीर ने अपने साम्राज्य में न्याय की जंजीर लगवाई जिसे बजा करके न्याय की गुहार लगाई जाती थी। जहांगीर ने सिखों के कौन से गुरु को फांसी पर लटकवा दिया था? जी हाँ, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जहांगीर ने पांचवें गुरु, सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को फांसी पे लटकाया था, क्योंकि अर्जुन देव ने जहांगीर के लड़के जो इसका विद्रोही था उसकी मदद की थी और इसीलिए जहांगीर ने गुरु अर्जुन देव को फांसी पे लटकवा दिया था। नूर जहां का वास्तविक नाम क्या था? दोस्तों नूर जहां का वास्तविक नाम था मेहरुन निशा। ये भी कई बार पूछा जाता है, मेहरुन निशा।
गुलाब से इत्र निकालने की विधि किसने खोजी थी? ये भी दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गुलाब से इत्र, गुलाब से सेंट निकालने की जो विधि है, नूरजहां की मां असमत बेग ने, नूरजहां की मां थी असमत बेग, इसने ये विधि खोजी थी। सूरदास जी ने सूर सागर की रचना किसके शासनकाल में की? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके हिंदी में भी पूछा जा सकता है और जीएस में तो आ ही सकता है कि सूर सागर जो सूरदास का एक बहुत बड़ा काव्य ग्रंथ है, ये जो है किसके शासनकाल में, तो ये जहांगीर के शासनकाल में इन्होंने लिखा। कह भी सकते हैं कि सूरदास जहांगीर के समकालीन थे, जहांगीर के समय में थे। दोस्तों जोधाबाई को अन्य किस नाम से जाना जाता है? जोधाबाई को अन्य किस नाम से जाना जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इन्हें जगत गोसाई भी कहा, जगत गोसाई के नाम से भी जाना जाता था, जगत गोसाई। शाह बेगम किसे कहा जाता है? शाह बेगम का उपनाम क्या है? मानबाई। मानबाई को शाह बेगम कहा जाता था। शाहजहां का मूल नाम क्या था? शाहजहां का मूल नाम था खुर्रम, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लाडली बेगम कौन थी? लाडली बेगम जो है शेर अफगान व मेहरुन निशा की पुत्री थी। आपको पता होना चाहिए कि मेहरुन निशा की शादी शेर अफगान के साथ हुई थी, लेकिन शेर अफगान की हत्या हो जाती है तो बाद में इससे जो है शादी कर लेता है जहांगीर, और इसीलिए जो है उससे एक जो लड़की हुई लाडली बेगम। ये लाडली बेगम कौन थी पूछा गया, तो ये शेर अफगान और मेहरुन निशा की लड़की थी, ये आपको याद रखना है। जहांगीर के कितने पुत्र थे दोस्तों? तो जहांगीर के 5 पुत्र थे, खुर्रम, खुसरो, शहरयार, जहांदार, ये 5 पुत्र थे और खुर्रम को ही आगे आपको शाहजहां बताया जाएगा। जहांगीर ने पंडित राज की उपाधि किसे दी थी? कवि जगन्नाथ। कवि जगन्नाथ को पंडित राज कहा था जहांगीर ने। जहांगीर के मकबरे का निर्माण किसने कराया? जहांगीर के मकबरे का निर्माण नूर जहां ने करवाया था। चित्रकला का स्वर्णकाल किसे कहते हैं? किसके शासनकाल को चित्रकला का स्वर्णकाल कहते हैं? जहांगीर के शासनकाल को। जहांगीर का शासनकाल चित्रकला के लिए बहुत फेमस है और ऐसा कहा जाता है कि जहांगीर चित्रकला के इतना पारखी था कि किसी भी चित्र को किस चित्रकार ने बनाया है वो उसको चित्र को देख के बता सकता था। आगे है, जहांगीर के शासनकाल में उसके दरबार में जाने वाले प्रथम अंग्रेज कौन था? Captain Hawkins. Captain Hawkins था जो सर्वप्रथम जो है जहांगीर के शासनकाल में गया था और अन्य लोग भी गए थे जिसमें से सर थॉमस रो का नाम है, विलियम फिंच और एक टेरी करके हैं, ये लोग गए थे जहांगीर के शासनकाल में। जहां शाहजहां जिसे खुर्रम कहा जाता है, इसकी माँ का नाम बताना है। तो आपको पता है कि शाहजहां यानी खुर्रम की माँ का नाम जोधाबाई है। जी हाँ, जोधाबाई। शाहजहां ने अपनी पत्नी अर्जुमंद बानो बेगम को कौन सी उपाधि दी थी? तो शाहजहां ने अपनी पत्नी अर्जुमंद बानो बेगम को मलिकाए ज़मानी की उपाधि थी। जी हाँ, मलिकाए ज़मानी। ताजमहल का निर्माण, ताजमहल निर्माण की रूपरेखा किसने तैयार की थी? उस्ताद ईशा। ये जो है इसकी रूपरेखा तैयार किए थे उस्ताद ईशा ने, लेकिन इसका मुख्य जो स्थापत्यकार या मुख्य स्थापत्य कलाकार था वो था अहमद लाहौरी, यानी कि बनाने वाला उस्ताद अहमद लाहौरी और रूपरेखा तैयार करने वाला, मैप बनाने वाला उस्ताद ईशा, याद रखिएगा। मयूर सिंहासन जिसको तख्ते ताउस कहा जाता है का निर्माण किसने कराया था? इसका निर्माण शाहजहां ने करवाया था। और ये मयूर सिंहासन का मुख्य कलाकार यानी कि मयूर सिंहासन को बनाने वाला मेन जो कारीगर था वो कौन था? वो था बेबादल खां। बेबादल खां था मयूर सिंहासन को बनाने वाला। शाहजहां द्वारा बनाई गई इमारतें कौन कौन सी हैं? मुख्य रूप से दिल्ली का लाल किला आपको पता है, आगरे का ताजमहल, दिल्ली की जामा मस्जिद, आगरे का मोती मस्जिद, दीवाने आम, दीवाने खास, ये महत्वपूर्ण इमारतें हैं जिसे शाहजहां ने बनवाया था। ताजमहल का पूर्ववर्ती किसे माना जाता है? ताजमहल का पूर्ववर्ती किस इमारत को कहा गया है? हुमायूं का मकबरा। हुमायूं का मकबरा ताजमहल का पूर्ववर्ती माना जाता है। स्थापत्य कला का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है या किसके शासनकाल को कहा जाता है? स्थापत्य कला का स्वर्ण युग शाहजहां के शासनकाल को कहा जाता है, क्योंकि शाहजहां ने ताजमहल और लाल किला जैसी कालजयी इमारतें या कह लीजिए कि अमर इमारतों का निर्माण कराया है, जो हमेशा एक बहुत ही प्रभावशाली इमारत के रूप में रहेंगी और जो अभी भी हैं। आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण जहां आरा ने कराया। जहां आरा कौन है? जहां आरा ये जो है शाहजहां की पुत्री है। शाहजहां ने गुण समंदर की उपाधि किसे दी? गुण समंदर की उपाधि किसे दी? ये संगीतज्ञ थे इनके दरबार के लाल खां। लाल खां को इन्होंने कहा गुण समंदर। सामूगढ़ का युद्ध किसके किसके बीच हुआ? सामूगढ़ का युद्ध दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच हुआ 29 मई 1658 को, जिसमें कि औरंगजेब विजयी रहा, दारा शिकोह हार गया। शाह बुलंद इकबाल, शाह बुलंद इकबाल के रूप में किसे जाना जाता है? तो शाह बुलंद इकबाल के रूप में दारा शिकोह को जाना जाता है। और ये कहा जाता है कि दारा शिकोह जो है सबसे ज़्यादा बुद्धिमान था, अपने भाइयों में सबसे ज़्यादा समझदार था। किस शासक ने अपने पिता को बंदी बना लिया था? औरंगजेब। ये भी इंपॉर्टेंट है, किस मुगल शासक ने अपने पिता को बंदी बनाया? औरंगजेब ने। किसको? शाहजहां को। किस मुगल शासक को जिंदा पीर कहा जाता है? जिंदा पीर कहा जाता है, औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता है। इस्लाम ना स्वीकार करने की वजह से औरंगजेब ने सिखों के किस गुरु को मरवा दिया था? दोस्तों ये नौवें गुरु थे, गुरु तेग बहादुर सिंह। गुरु तेग बहादुर सिंह को औरंगजेब ने इस्लाम स्वीकार करने के लिए कहा, लेकिन इन्होंने मना कर दिया, तो औरंगजेब ने इन्हें मरवा दिया। औरंगजेब ने जजिया कर पुनः कब लागू किया? मैंने बताया था कि अकबर ने समाप्त कर दिया था, औरंगजेब ने पुनः लागू किया था कब? 1679 में, 1679 ईस्वी। औरंगाबाद जो महाराष्ट्र में है, बीबी के मकबरे का निर्माण किसने करवाया? जी हाँ दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है। औरंगाबाद जो महाराष्ट्र में है, जहाँ पे अजंता एलोरा की गुफाएं भी हैं, आपको शायद पता हो, वहाँ पे बीबी के मकबरे का निर्माण कराया किसने? औरंगजेब ने कराया था। औरंगजेब ने कराया है बीबी के मकबरे का निर्माण।
किस मुगल शासक ने अपने साम्राज्य में सर्वाधिक हिंदू अधिकारियों एवं सेनापतियों की नियुक्ति की? औरंगजेब। जी हाँ, आपसे पूछेगा क्वेश्चन कि वो कौन सा मुगल शासक है जिसके समय में सर्वाधिक हिंदू अधिकारी या सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे, तो वो है औरंगजेब। किस मुगल शासक ने सिक्कों पर कलमा खुदवाने, नौरोज उत्सव मनाने, भांग की खेती करने, गाना बजाना, झरोखा दर्शन, तुलादान आदि पर प्रतिबंध लगा दिया? यानी इन चीज़ों पर रोक लगा दिया कि ना तो सिक्के पे कलमा खुदवाया जाएगा, ना तो नौरोज उत्सव मनाया जाएगा, ना तो कोई भांग की खेती करेगा, और ना ही कोई गाना बजाना करेगा, और ना कोई झरोखे पे खड़े होकर के झरोखा दर्शन करेगा, और ना ही तुलादान होगा। ये सब चीज़ें नहीं होंगी। किसने कहा? औरंगजेब ने कहा। औरंगजेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाया करता था? औरंगजेब जो है वीणा बजाता था, वीणा वादक था। जैसा कि अकबर नकारा बजाता था, आपको पता है नगाड़ा, वैसे औरंगजेब वीणा वादक था, वीणा बजाता था। हालांकि इसने अपने साम्राज्य से संगीतज्ञों की छुट्टी कर दी थी और संगीत पे प्रतिबंध लगा दिया था, पूरी तरह से बैन कर दिया था। किस शासक ने हिंदू मंदिरों को तोड़ने का आदेश दिया? दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, ये औरंगजेब है। औरंगजेब ने हिंदू मंदिरों को तोड़ने का आदेश दिया था। विजारत क्या थी? विजारत मुगलकालीन मंत्रिपरिषद थी। मुगलकालीन मंत्रिपरिषद को विजारत कहते हैं। मुगल काल में अनुदान में दी गई लगानहीन भूमि को क्या कहा जाता है? मुगल काल में अनुदान में फ्री में दे दी गई जिसपे ऐसी भूमि जिसपे कोई लगान नहीं लगता था उसको क्या कहते थे? उसको मिल्क कहते थे। मिल्क या मदद माश कहते थे। नियमित रूप से खेती वाली भूमि को मुगल काल में किस नाम से जाना जाता था? जिसपे लगातार नियमित रूप से खेती होती थी उसको क्या कहते थे? उसको पोलज कहते थे, पोलज कहा जाता था। मुगल कालीन सैन्य व्यवस्था आधारित थी। मुगल कालीन सैन्य व्यवस्था मनसबदारी प्रथा पर आधारित थी और मनसबदारी प्रथा अकबर के समय से शुरुआत की गई थी। मुगल काल में सर्वाधिक सिक्कों की ढलाई किसके समय में हुई? सर्वाधिक सिक्कों की ढलाई औरंगजेब के समय में हुई। आना सिक्के का प्रचलन किसने करवाया? एक आना, दो आना, तीन आना आपने सुना होगा। तो आना सिक्के का प्रचलन शाहजहां ने करवाया था। जी हाँ दोस्तों, शाहजहां। दोस्तों ये आपके 100 क्वेश्चंस थे मध्यकालीन भारत में मुगलों से रिलेटेड। और इसी तरह से अगर आपको ज़रूरत लग रही हो तो मैं आगे भी कंप्लीट करा दूं आपका जो आधुनिक इतिहास है, और वन लाइनर आप देखते रहिए तो इससे क्वेश्चन आएंगे तो आप आसानी से कर पाएंगे। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक भी करिएगा, शेयर करिए दोस्तों से और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए लेक्चर के साथ। तब तक आपको बहुत सारी शुभकामनाएं। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।